आज जहां इस आधुनिक युग में टेक्नोलॉजी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इस्तेमाल से हमें सही समय से या समय से पहले किसी भी चीज के संदर्भ में इंफॉर्मेशन उपलब्ध करा दी जाती है, वहां जब हमें कोई आवश्यक सूचना देरी से मिलती है तो हम निराश हो जाते हैं। और खास तौर से अगर वो सूचना हमारे ट्रैवल के संदर्भ में हो, जहां हर यात्री रेल या हवाई जहाज के साधनों को इस्तेमाल कर अपने निर्धारित स्थान पर समय से पहुंचना चाहता है। ऐसे में आज हम आपका ध्यान ले जाते हैं हवाई जहाज यात्रा की तरफ, जिसमें यह भी माना जाता है कि तकनीकी खराबी या किसी भी आपातकालीन स्थिति में हमारे ट्रैवल प्लान्स में देरी या परिवर्तन किया जा सकता है, जिसके चलते ऐसा बताया जाता है जिस कंपनी के हम हवाई जहाज से ट्रेवल कर रहे हैं उसकी जिम्मेदारी बनती है कि हमें सही समय से सही मार्गदर्शन कराना और उसके साथ-साथ किसी भी डिलेस के चलते यात्रियों को ऑल्टरनेटिव ऑप्शंस भी देना। ऐसे में आज हम बात करने वाले हैं indigo airlines की, जहां पर एक तरफ indigo को एक गुड सर्विस airlines का दर्जा भी दिया जाता है, वहां हाल ही में 27 अप्रैल 2023 को 19:25 को बोर्ड की जाने वाली six E two five one eight नाम की airlines अपने निर्धारित समय से बहुत ज्यादा ही डिले हो गई, जहां पर सोर्सेस से मिली हुई इंफॉर्मेशन के मुताबिक सबसे पहला airline के डिले के संदर्भ में शाम के छह बजकर तीस मिनट पर मैसेज के थ्रू यह बताया जाता है कि आपका एयरक्राफ्ट देरी से चल रहा है और साथ ही जिसका कारण Udaipur से indigo की फ्लाइट देरी से उड़ना बताया जा रहा है। ऐसे में देरी से मिले इस डिले के मैसेज के चलते लगभग indigo की उस फ्लाइट से जाने वाले सभी यात्री अपने निर्धारित समय से airport पहुंच गए, जिसके बाद सोर्सेस की इंफॉर्मेशन के मुताबिक यात्रियों से airline को आग्रह करते करते डिले लगभग 8 घंटे का हो गया, जिसमें फिर से एक बार रात के बारह बजकर तीस मिनट पर बोर्ड कराई जाने वाली वही indigo की फ्लाइट और डिले होती चली गई। ऐसे में ये मुंबई टू Delhi की indigo की फ्लाइट के ग्राउंड स्टाफ ने बीच-बीच में डिले होने के अन्य कारणों का हवाला भी दिया, जहां पर एजेंसीज का एयरक्राफ्ट में चल रही सर्च का कारण बताना, pilot का मैक्सिमम फ्लाइंग टाइम पूरे होने के चलते दिल्ली से pilot का अरेंजमेंट कराना, जिसको करते करते नए टाइम रात के 12:30 पे बोर्ड होने वाली फ्लाइट सुबह के चार बजे रवाना हुई, जिसके चलते Terminal 2 पर indigo के flight staff और passengers के बीच काफी कहासुनी भी बताई जा रही है। ऐसे में एक अच्छा रुतबा रखने वाली indigo फ्लाइट से passengers को अपने ट्रेवल के प्लान में Delay होने के चलते काफी निराशा हासिल हुई, जिसके चलते ये उम्मीद की जा रही है कि माननीय director general of civil aviation, जो कि एक स्टैट्यूटरी बॉडी है गवर्नमेंट ऑफ india की, और साथ ही ये बनाई गई है to regulate civil aviation of India, जिससे ये उम्मीद की जा रही है कि फ्लाइट ऑपरेटर्स और passengers के बीच का flight Delay के संदर्भ में कोऑर्डिनेशन और करेक्ट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराने के मैकेनिज्म पर गौर किया जाए, ताकि भविष्य में इससे जुड़े मामलों पर passengers को कोई असुविधा का सामना ना करना पड़े। जहां पर खास तौर से हवाई जहाज से सफर करने वाला हर यात्री काफी सिक्योरिटी के नियमों का पालन कर और साथ ही फास्टेस्ट रूट का इस्तेमाल कर अपने निर्धारित स्थान पर पहुंचने के चलते उसका अधिकतम दाम भी airlines को देता है। ये थी द ट्रू हंट चैनल की रिपोर्ट, और ऐसी खबरें देखने के लिए जुड़े रहिए द ट्रू हंट से।